अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी SUBSCRIBE करें चैनल को knowledge 4 indian. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Hhomega Capsule के बारे में। इस कैप्सूल के या फिर इस मेडिसिन के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की इस वीडियो में आपको दूंगा। तो देखिए, ये जो Hhomega Capsule है, अगर हम इसके प्राइस के बारे में बात करें तो ये दो सौ दस रुपये में जो है दस कैप्सूल आती है एक स्ट्रिप के अंदर। अब प्राइस जो है समय के अनुसार बढ़ता रहता है, तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। अब ये जो Hhomega Capsule है ये hegde & hegde pharma company वालों की है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। अब इसको ख़रीदना कहाँ से है, तो देखिए जो भी लोकल एलोपैथी जो मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से आप घर के आसपास जहाँ भी मेडिकल स्टोर होंगे आप इजीली परचेस कर सकते हो। और इसके हम कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं, इस कैप्सूल में क्या-क्या है। तो देखिए, इसमें मिलेगा आपको ओमेगा थ्री फैटी एसिड, जिसमें कि आपको ई पी ए और डी एच ए मिलता है। इसके अलावा है इसमें वीट जर्म ऑयल, इसके अलावा इसमें है ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट, और इसमें है biotin, copper, selenium, zinc, lutein, vitamin C, vitamin E, और इसमें है जी एक्सेंथिन। तो देखिए, इतने सारे जो हैं इसमें इंग्रेडिएंट्स हैं जिससे कि ये जो है Hhomega Capsule बनाई गई है। अब देखिए, आजकल की जो लाइफस्टाइल हो गई है, भागदौड़ की जो ज़िंदगी हो गई है, और इसमें के हम जो है बाहर का खाना खाते हैं, junk food, fast food, fry खाना खाते हैं, और जो है टाइम पर नाश्ता नहीं करते हैं, टाइम पर खाना नहीं खाते हैं, जिस कारण होता क्या है कि हमारे शरीर में कमज़ोरी आ जाती है और समय से पहले बहुत सारी बीमारी भी होने लगती है। तो उस कंडीशन में ये आपके लिए काफ़ी अच्छी सप्लीमेंट हो सकती है। अब इसके फ़ायदे के बारे में बात करते हैं, अगर आप ये कैप्सूल लेते हो तो क्या-क्या फ़ायदे मिलेंगे। तो देखिए, अगर आपको एनर्जी की कमी है या वीकनेस जैसा लगता है तो उस कंडीशन में आप इसको ले सकते हो। इसके अलावा ये जो है blood circulation को इम्प्रूव करती है, जिससे होता क्या है कि आपके जो बॉडी के पार्ट्स हैं, जो बॉडी के ऑर्गन्स हैं, उनको जो है ऑक्सीजन मिलता है और न्यूट्रिशन भी जो है उधर तक पहुंचता है। तो blood circulation अच्छा खासा होना चाहिए हमारी बॉडी में। इसके अलावा आपके नर्वस सिस्टम के लिए काफ़ी अच्छी है, आपके हार्ट के लिए काफ़ी अच्छी है, और आपकी आइज़ के लिए, आपकी आँखों के लिए भी काफ़ी अच्छी है, आपकी आँखों की हेल्थ के लिए। इसके अलावा आपके ब्रेन फंक्शन के लिए अच्छी है। और अगर आप ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, ज़्यादा तनाव में रहते हैं, डिप्रेशन है, तो उस कंडीशन में भी ये Hhomega Capsule आपके लिए काफ़ी अच्छी हो सकती है। इसके अलावा अगर आपको नींद सही से नहीं आती है, स्लीप डिसऑर्डर है, तो उस कंडीशन में भी ये फ़ायदेमंद होती है। और ये मेडिसिन जो है एल डी एल को कम करती है, मतलब कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करती है। एल डी एल होता है बैड कोलेस्ट्रॉल, जो कि हमारे हार्ट के लिए काफ़ी बेकार होता है। अगर ये एल डी एल बढ़ जाए तो हमारे हार्ट को नुकसान हो सकता है और कोई हार्ट की बीमारी हो सकती है। तो उसके लिए जो है आपको एक लिपिड प्रोफाइल नाम का टेस्ट होता है, ब्लड टेस्ट, वो करा लीजिएगा, तो उसमें आपको एल डी एल पता लग जाएगा, जिसको बैड कोलेस्ट्रॉल बोलते हैं।
इसके अलावा ये जो है फ्री रेडिकल डैमेज से बचाती है, क्योंकि इसमें antioxidant है और आपके सेल्स को डैमेज होने से बचाती है। और जो लोग Hhomega Capsule लेते हैं तो उनको जो है कैंसर का खतरा भी कम रहता है, क्योंकि कैंसर के जो सेल्स हैं उनको ये बनने नहीं देती है। इसके अलावा ये आपके बालों के लिए और स्किन के लिए भी काफ़ी अच्छी है, क्योंकि इसमें देखिए biotin है और zinc है। और देखिए biotin और zinc जो होता है आपके बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो उस कंडीशन में इसको ले सकते हैं। और आपका ये जो है immunity सिस्टम भी बूस्ट करता है, immunity सिस्टम को ये मेडिसिन जो है बढ़ाती है। तो इस प्रकार से इसके जो मेन मेन फ़ायदे थे वो मैंने आपको बता दिए हैं और काफ़ी अच्छी सप्लीमेंट मैं इसको बोल सकता हूँ। अब देखिए इधर मैं डोज के बारे में बता देता हूँ कैसे लेना होता है। तो एक कैप्सूल आपको एक दिन में एक ही बार लेना होता है और कभी भी ले सकते हो, सुबह शाम कभी भी जो है ले सकते हो, एक बार लेना होता है। और कुछ भी खाने के बाद लीजिए, चाहे नाश्ता करो या खाना खाओ, उसके आधे घंटे बाद आप ले सकते हो, सिंपल पानी के साथ लेना होता है। और मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन बच्चों के लिए मेडिसिन नहीं है। और जो प्रेग्नेंट लेडी है तो प्रेग्नेंट लेडी को भी गायनेकोलॉजिस्ट से सलाह करके ही इस Hhomega Capsule को लेना है। अब देखिए इसके हम साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो साइड इफ़ेक्ट में जैसे कि आपको खुजली हो सकती है, शरीर में रेसेस आ सकते हैं या फेस में पिंपल्स जो है आ सकते हैं या फिर आपका पेट वगैरह ख़राब हो सकता है। अगर ऐसा कुछ भी होता है तो आप इसको लेना बंद कर दें और डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। आप कोई दूसरी मेडिसिन पहले से चल रही है जैसे कि कोई मल्टीविटामिन, antioxidant, तो उसके साथ इसको ले सकते हैं या नहीं। तो देखिए इसमें भी जो है विटामिन्स जो है इससे मिलते हैं आपको और antioxidant है, तो मैं मना करूँगा क्योंकि अगर आप पहले से कोई मल्टीविटामिन या antioxidant ले रहे हैं तो ना लें, केवल कोई एक ले या फिर डॉक्टर से सलाह करें तो बेहतर रहेगा। अगर आपको ज़रूरत है तो फिर लेना पड़ सकती है या फिर कोई एक ही सप्लीमेंट लें तो बेहतर रहेगा। अब इसके अलावा कोई दूसरी मेडिसिन आपकी चल रही है तो सभी के साथ ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप कब तक लेना है तो डिपेंड करता है आप क्यों लेना चाहते हो, क्या बीमारी है। हालांकि आप इसको एक से तीन महीना लेके देखें, आपको अच्छा खासा रिजल्ट मिलेगा। और रिजल्ट के बारे में बात करें तो एक महीना कम से कम लेके देखिए, एक महीने में आपको जो है फ़र्क नज़र आने लगेगा। अब इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप ये Hhomega Capsule लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, junk food, fast food, fry खाना, मीठा खाना, मैदे से बनी चीज़ें, ये सब नहीं खाना, ये सब हमारे हेल्थ के लिए बेकार होता है। इसके अलावा फाइबर वाला खाना खाइए, फ्रूट्स खाइए, सलाद खाइए और आपको एक्सरसाइज करनी है। और अगर आपको एक्सरसाइज के लिए टाइम नहीं मिलता है तो एटलीस्ट आप वॉकिंग कर सकते हैं, पैदल चलिए, थोड़ा सा फिजिकल एक्टिविटी बढ़ा दीजिए। इससे क्या होगा कि आपका शरीर भी फिट रहेगा और आप बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हो। और साथ में जो है इस Hhomega Capsule को लेते जाइए। तो मेरा वीडियो इधर ही खत्म होता है और अभी को डाउट है इस वीडियो को लेकर तो कमेंट द्वारा मुझे पूछ सकते हो। और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ से रिलेटेड या मेडिसिन से रिलेटेड तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए, देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.